नमस्कार दोस्तों, ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने री एजुकेशन के टेलीग्राम ग्रुप पर कुल तीन टेस्ट दे चुके हैं और आप लोगों की प्रतिक्रिया काफ़ी सकारात्मक रही, इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और जो लोग आज हमसे नए जुड़े हैं उनको मैं बताना चाहता हूं कि यूपीपीएससी तथा समीक्षा अधिकारी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए एक टेस्ट सीरीज शुरू की गई है। यदि अभी तक आप उससे नहीं जुड़े हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके आप हमसे जुड़ सकते हैं और प्रतिदिन शाम चार बजे आप टेस्ट दे सकते हैं। दोस्तों, आज हम तीसरे टेस्ट की व्याख्या करेंगे, लेकिन इसकी व्याख्या करने से पहले हम चाहते हैं कि आप एक बार ग्लोब तथा इंडिया के मैप को थोड़ा ध्यान से देख लें, जिससे क्या होगा कि इन सब क्वेश्चन को करने में हमें ज़्यादा आसानी होगी। तो सबसे पहले हम ग्लोब को देखते हैं, फिर इंडिया के एक दो मैप को देखेंगे, जिससे ये सब समझना आपके लिए आसान हो जाएगा। तो सबसे पहले हम ग्लोब को देखें तो ग्लोब को देखने पे हमें पता चलेगा कि जो पूरा ग्लोब, जो पूरी पृथ्वी है, उस पर कुल कितने महाद्वीप है, उसमें कुल सात महाद्वीप है। ठीक है, भाई जो पृथ्वी है इस पे कुल सात महाद्वीप हैं और कुल पांच महासागर हैं। सबसे बड़ा महाद्वीप जो हमारा है वो कौन सा है? वो हमारा एशिया महाद्वीप। सबसे बड़ा महाद्वीप हमारा एशिया है। उसके बाद जो दूसरा नंबर आता है वो आता है अफ्रीका का। ठीक है, तीसरे नंबर पे हमारा उत्तरी अमेरिका है, चौथे नंबर पे हमारा दक्षिणी अमेरिका है और पांचवें नंबर पे क्या है हमारा अंटार्कटिका है। ठीक है, ये हमारा पांचवें नंबर पे है। छठवां बड़ा महाद्वीप जो है हमारा वो यूरोप है। ठीक है, यूरोप जो है ये पूरा नीला वाला, ठीक है, ये पूरा और प्लस ये ग्रीनलैंड मिला के पूरा यूरोप है। ठीक, छठा महाद्वीप। और सातवां जो है महाद्वीप हमारा कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। इस प्रकार कुल पूरी पृथ्वी पे सात महाद्वीप हैं और पांच महासागर हैं। ठीक है, पांच महासागर कौन कौन से? पहला सबसे बड़ा महासागर हमारा कौन सा हो गया? प्रशांत महासागर। ठीक है, सबसे बड़ा महासागर हमारा प्रशांत महासागर, जो कि वृत्ताकार आकार में, ठीक है, जो कि वृत्ताकार में है। दूसरा हमारा बड़ा महासागर होता है अटलांटिक महासागर, जो कि यस आकार में, ठीक है, जो कि यस आकार में। तीसरा बड़ा महासागर हमारा है हिंद महासागर, जो कि त्रिभुजाकार है। ठीक है, ये यहाँ से शुरू होता है, एक मिनट, हिंद महासागर जो है यहाँ से शुरू होता है और ये सिक्सटी डिग्री तक आता है। ठीक, सिक्सटी डिग्री तक ऐसे, ये हमारा त्रिभुजाकार है। अटलांटिक महासागर हमारा यस आकार का है। प्रशांत महासागर वृत्ताकार है, क्यों? क्योंकि इधर आप देख रहे हो उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, और इधर भी क्या प्रशांत महासागर ही फैला हुआ है। जब इसको मिलाएंगे तो ये पूरा पूरा कैसे हो जाएगा? वृत्ताकार हो जाएगा। ठीक है, ये पूरा पूरा कैसा रहेगा? वृत्ताकार। ये आधा वृत्त हो गया, ये पूरा इधर इधर आधा वृत्त हो गया, इधर आधा वृत्त।
और ये हो गए तीन महासागर। चौथा जो हमारा बड़ा महासागर वो दक्षिणी महासागर। दक्षिणी महासागर अगर हम देखें तो यहाँ साठ डिग्री तक आया था हिंद महासागर। अब इस साठ डिग्री से लेके पूरे अंटार्कटिका महाद्वीप को घेरे हुए, ठीक है, ये पूरे अंटार्कटिका महाद्वीप को घेरे हुए है। ये हमारा कौन सा महासागर है? ये हमारा दक्षिणी महासागर है। यहाँ नाम नहीं लिखा गया। ये हमारा कौन सा दक्षिणी महासागर हो गया। ये चौथा महासागर हो गया और पांचवा महासागर हो गया। ये ग्रीनलैंड, उत्तरी अमेरिका, ग्रीनलैंड और ये एशिया के ऊपर से एक महासागर है। ये सबसे छोटा महासागर है, इसका नाम है हमारा आर्कटिक महासागर। तो कुल मिला के कितने महासागर हो गए? पांच महासागर और सात महाद्वीप। तो और इस पूरे ग्लोब को, इस पूरे पृथ्वी को काल्पनिक रूप से चार भागों में बांटा गया। एक विषुवत रेखा गई है जो जीरो डिग्री, ये विषुवत रेखा पूरी पृथ्वी को दो गोलार्ध में विभाजित करता है। ऊपर वाला भाग उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाला भाग हमारा क्या हो जाता है? दक्षिणी गोलार्ध। ठीक है, ऊपर उत्तरी गोलार्ध, नीचे दक्षिणी गोलार्ध। तो ये विषुवत रेखा ने डिवाइड कर दिया। ठीक है, और एक रेखा और आई है, ये डॉटेड जीरो डिग्री, ठीक है, ये ग्रीनविच से गुजरती है। ठीक, ये यामोत्तर या देशांतर रेखा इसे कहते हैं, या इसको पूर्वी, इधर वाला पूरा भाग हो जाएगा पूर्वी। ये रेखा जो है पूरे ग्लोब को इधर वाले भाग को पूर्वी, इधर वाले भाग को पश्चिमी डिवाइड कर देता। एक पूर्वी गोलार्ध, एक पश्चिमी गोलार्ध। और जो विषुवत रेखा थी ये उसे उत्तरी और दक्षिणी, मतलब चार प्रकार से इसे बांट देते। अगर आप भारत को देखें तो ये किधर है? ये उत्तर में है, उत्तरी गोलार्ध। और यहाँ से देखें तो ये किधर है? पूरब में। तो उत्तर पूरब में, ठीक है, भारत उत्तरी गोलार्ध में है और पूर्वी गोलार्ध में। ठीक है, ये हो गया हमारे ग्लोब के बारे में छोटी मोटी बातें। और एक बार हम अपने देश के नक्शे को देख लेते हैं, जिससे प्रश्न को हल करने में और आसानी हमें हो। ठीक, अगर हम देखें तो ये हमारे देश का नक्शा है। तो इसका जो विस्तार है, ये इसका विस्तार पूरब से पश्चिम अगर हम देखें तो पूरब में अरुणाचल प्रदेश के Kibithu, ठीक है, पूरब में अरुणाचल प्रदेश के Kibithu से लेके यहाँ है Kibithu. अगर हमसे पूछा जाए भारत का सबसे पूर्वी बिंदु क्या है, सुदूर पूर्वी बिंदु क्या है, वो हमारा क्या है? अरुणाचल प्रदेश में Kibithu, ठीक है, Kibithu. और सबसे पश्चिमी ये हमारा हो जाता है Gaur mota या गुहार मोता, ये गुजरात में, ठीक है। Gaur mota या गुहार मोता ये गुजरात में है। पूर्वी सबसे अरुणाचल प्रदेश में Kibithu, सबसे पश्चिमी Gaur mota या गुहार मोथा ये है हमारा ये गुजरात में, ठीक है। अगर लंबाई की बात करें तो 2933 किलोमीटर भारत की पूरी ये पूरा पश्चिम में लंबाई है। अगर उत्तर दक्षिण में देखें तो सबसे उत्तरी बिंदु जो है वो हमारा है Indira col, ठीक है। ये सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर में, ठीक है, सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तर से लेके और ये फैला है हमारा नीचे छः डिग्री पैंतालीस मिनट, ठीक है। ये छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तर तक ये फैला हुआ, ठीक है, उत्तर तक ये फैला हुआ है। तो सबसे उत्तरी बिंदु कौन सा है हमारा Indira col है, ठीक है। सबसे दक्षिणी बिंदु की अगर बात करें तो छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश, ठीक है, छः डिग्री पैंतालीस मिनट उत्तरी अक्षांश ये सबसे दक्षिणी है। लेकिन अगर मुख्य भूमि की बात करें तो हमारा आठ डिग्री चार मिनट, ठीक है, आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश ये कन्याकुमारी के पास है। ये हमारा मुख्य भूमि पर सबसे दक्षिणी बिंदु, सबसे मुख्य भूमि पर सबसे दक्षिणी बिंदु कन्याकुमारी। टोटल सबसे दक्षिणी बिंदु हमारा क्या है, वो है हमारा पिग्मिलियन पॉइंट या कहें Indira point, जो 2004 के सुनामी में डूब गया। लेकिन डूब गया तो क्या हुआ है तो हमारा ये, ठीक है, ये इतनी बातें हो गई। और उत्तर से दक्षिण अगर हम भारत की लंबाई देखें तो 3214 किलोमीटर है, ठीक है, 3214 किलोमीटर है। भारत से होके एक रेखा जाती है, गुजरती है, उसका नाम क्या है, कर्क रेखा, ठीक है, कर्क रेखा गुजरती है। कर्क रेखा भारत के कुल आठ राज्यों से गुजरती है। उसके लिए एक दूसरा नक्शा हम लोग देखते हैं, इसको देखिए, इसमें हमें दिखाई पड़ेगा कि किस प्रकार आठ राज्यों से कर्क रेखा गुजर रही है, ठीक है। कर्क रेखा अगर देखें तो ये सबसे पहले भारत के गुजरात में इंटर करती है, ठीक है, फिर राजस्थान में जाती है, मध्य प्रदेश में, छत्तीसगढ़, झारखंड, फिर पश्चिम बंगाल, फिर नीचे थोड़ा सा त्रिपुरा, उसके बाद ये मिजोरम से होते हुए निकल जाती है। भारत को लगभग दो बराबर भागों में विभाजित कर देती है। ये बात हो गई कर्क रेखा की। लेकिन हमारी जो मानक मानक समय रेखा है वो भी हमारे पांच राज्यों से होकर गुजरती है, ठीक है। पांच राज्य कौन कौन से होंगे, एक हो जाएगा हमारा उत्तर प्रदेश, फिर एक मिनट, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। ये पांच राज्यों से हमारी जो मानक समय रेखा वो गुजरती है। आठ राज्यों से हमारी जो कर्क रेखा है वो गुजरती है, ठीक है। ये इतनी बातें, मोटी मोटी बातें हमने मैप के माध्यम से देख ली। और अगर हम सेवन सिस्टर को अगर देखना चाहें तो सिक्किम जो होता है हमारी सेवन सिस्टर के अंतर्गत नहीं आता, ठीक है। सेवन सिस्टर के अंतर्गत हमारा सिक्किम राज्य नहीं आता। और जो राज्य आते हैं उसको एक बार हम देख लेते हैं, क्योंकि यहाँ से भी बराबर प्रश्न पूछे जाते हैं।
तो एक राज्य हमारा हो गया अरुणाचल प्रदेश, दूसरा हो गया असम, फिर हो गया मेघालय, तीन राज्य हो गए। इधर देखें नागालैंड चार, मणिपुर पाँच, मिजोरम छः, त्रिपुरा सात। ये सब राज्य आपको याद रखने हैं। ऊपर के जो अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय तो सबको याद रहते हैं, इनका क्रम याद करने में दिक्कत होती है, इसके लिए मैंने याद कर लिया है नमामि। जैसे ना से अगर नमामि लिखें तो ऐसे लिखते हैं ना मा मी, तो सबसे पहले हमारा हो जाएगा ना से नागालैंड, फिर मा से मणिपुर और मी से मिजोरम, ठीक है। ये क्रम आपको याद रखना, ठीक। कभी-कभी जब राज्यों से संबंध पूछा जाता है तो ये क्रम आपको ये काफ़ी मदद करती है। तो इस प्रकार हमने पूरे मैप को, भारत के वर्ल्ड पूरे ग्लोब को देखा, भारत के मैप को देखा, जो छोटी मोटी बातें थी उसको हमने देख लिया। अगर कुछ और देखना चाहें इस मैप के माध्यम से तो ये है कि, कि सटे कितने राज्य हैं, ठीक है, भारत से सटे कितने देश हैं। तो पाकिस्तान को अगर देखें तो पाकिस्तान भारत के गुजरात, पाकिस्तान जो है भारत के गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर। इस समय जम्मू कश्मीर क्या है, दो केंद्र शासित प्रदेशों में बट गया है, तो जम्मू और लद्दाख दोनों से पाकिस्तान जुड़ता है, ठीक है। और बाकी जो प्रश्न है उसको हम प्रश्न के माध्यम से अभी जब हम लोग प्रश्न हल करेंगे उसमें देखते जाएंगे। अब चलते हैं हम अपने प्रश्न पर, ठीक। अब हमारा पहला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों में से कौन से भारत के बारे में सही है। पहला ऑप्शन है भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है, ये बात एकदम सही है, ठीक है। भारत विश्व में सातवां बड़ा देश है। भारत के बाद जिसका नंबर आता है वो है अर्जेंटीना, ठीक है। दूसरा ऑप्शन, यह स्थल मंडल के कुल दो दशमलव चार प्रतिशत भाग को अधिकृत की हुई, ये भी ऑप्शन आपका सही है। तीसरा, विश्व की सत्रह दशमलव पाँच परसेंट जनसंख्या भारत में रहती है, ये भी आपकी बात सही है। जनसंख्या में दूसरे स्थान पे तो ये भी सही है। जनसंख्या में पहले स्थान पे चीन है, दूसरा पे इंडिया है, तीसरे पे हमारा यूएसए है, ठीक है। तीसरे पे हमारा कौन सा, यूएसए है। तो ये सब के चारों के चारों ऑप्शन सही हैं। तो इसका सही उत्तर हमारा हो जाएगा वन टू थ्री फोर, ये सब के सब सही हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है, कर्क रेखा भारत के कुल आठ राज्यों से गुजरती है। अभी हमने मैप में देखा था। निम्न विकल्पों में से वह किस राज्य से नहीं गुजरती? तो हमने देखा था कि कर्क रेखा गुजरात में इंटर करती थी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होते हुए निकल जाती थी, लेकिन वो बिहार में नहीं जाती, ठीक है। कर्क रेखा बिहार में, बिहार से नहीं गुजरती। अगला प्रश्न अगर हम देखें, अगला हमारा है कि निम्नलिखित नगरों में से कौन कर्क रेखा के निकटतम दूरी पर स्थित है? तो कर्क रेखा के निकटतम जो सबसे निकट है वो हमारा कौन सा है? गांधीनगर। गांधीनगर जो है वो कर्क रेखा के सबसे निकट स्थित नगर है, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में है। तभी हमने बात की कर्क रेखा पर कितने राज्य हैं, आठ राज्य हैं। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम। अब इन राज्यों के बाद उत्तर के जो भी राज्य होगा वो क्या है, वो कर्क रेखा पर, कर्क रेखा पर ना होकर उसके उत्तर है। तो मणिपुर, मणिपुर कहाँ है, कर्क रेखा के उत्तर में, ठीक है। क्योंकि हमने देखा था नमामि में नागालैंड ऊपर था, माँ मणिपुर उसके नीचे था, मिजोरम उसके नीचे। तो मैंने कहा था कि नमामि से आप याद रखेंगे तो मणिपुर मिजोरम में आपको दिक्कत नहीं होगी कौन ऊपर है कौन नीचे, ठीक है। अगले प्रश्न को हम देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि भारतीय मानक समय की यामोत्तर, मतलब यामोत्तर रेखा जो साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर जो कि कुल पांच राज्यों से गुजरती है। पहली बात यह है कि जो यामोत्तर रेखा है हमारी मानक यामोत्तर रेखा वो कौन सी है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी, ठीक है, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी, और ये कुल पांच राज्यों से गुजरती है। कर्क रेखा आठ राज्यों से गुजरती है। तो निम्नलिखित में से किस राज्य से नहीं गुजरती? तो हमने आपको बताया था उत्तर प्रदेश से गुजरती है, मध्य प्रदेश से भी गई थी, फिर छत्तीसगढ़ गई थी, ठीक है, फिर वह उड़ीसा में भी इंटर की थी, ठीक है, उड़ीसा में भी इंटर की थी, लेकिन वह तेलंगाना में ना जाके कहाँ जाती है, आंध्र प्रदेश में। ये तेलंगाना में नहीं जाती, जाती कहाँ, आंध्र प्रदेश से होते हुए निकल जाती। तो इसका हमारा सही उत्तर हो जाएगा तेलंगाना, तेलंगाना से नहीं गुजरती। हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सही सुमेलित नहीं है। भारत का सुदूर पूर्वी बिंदु Kibithu है। अभी हमने देखा कि भारत का सुदूर जो पूर्वी बिंदु था वो क्या था, Kibithu था, ठीक है, सत्तानवे दशमलव दो पाँच, सत्तानवे दशमलव दो पाँच जो पूर्वी देशांतर था वो Kibithu, ये ऑप्शन आपका सही है। भारत का सुदूर पश्चिमी Gaur mota, ये भी आपका सही है, पश्चिमी गुजरात में Gaur mota था। सुदूर उत्तरी जो था हमारा Indira col था, ये भी हमारा ऑप्शन सही है। भारत का सुदूर दक्षिणी बिंदु जो है कन्याकुमारी, ये भी हमारा सही है। तो इनमें से आ, नहीं, सुदूर दक्षिणी की बात कर रहा ना, सुदूर दक्षिणी की अगर बात करेगा तो हमारा Indira point या पिग्मिलियन पॉइंट हो जाएगा। लेकिन भारत की मुख्य भूमि पर अगर पूछा जाए कि दक्षिणी बिंदु कौन है, तब ये कन्याकुमारी होगा, ठीक है। अभी के लिए ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। कन्याकुमारी भारत की मुख्य भूमि पर सबसे दक्षिणी बिंदु है, लेकिन सुदूर दक्षिणी बिंदु की बात करें तो हमारा कौन सा हो जाएगा, Indira point या पिग्मिलियन पॉइंट, जो कि 2004 के सुनामी में डूब गई थी, ठीक है। ये ऑप्शन हमारा गलत है। अगला प्रश्न अगर हम देखें तो हमारा अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। असम, भूटान तथा बांग्लादेश की, अच्छा, असम भूटान तथा बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ है, तो अगर एक बार देखें तो हाँ, असम जो है भूटान और बांग्लादेश की सीमाओं से लगा हुआ, ठीक है, हमने मैप में देखा था, आप अपने मैप में भी देख सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा सही है। दूसरा, पश्चिम बंगाल भूटान तथा नेपाल की सीमाओं से लगा हुआ है, ठीक है, भूटान तथा नेपाल, हाँ ये बात सही है, पश्चिम बंगाल भूटान नेपाल और बांग्लादेश की सीमा से भी लगा हुआ है, ठीक है। मिजोरम जो है वो बांग्लादेश तथा म्यांमार की सीमा से लगा हुआ है, ये भी हमारा सही है, ठीक है। तीसरा कि मिजोरम एक तरफ म्यांमार से जुड़ा है, एक तरफ क्या बांग्लादेश से जुड़ा हुआ है। तो उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो इसमें तीनों कथन सही है, ठीक है, इसमें कौन सा तीनों के तीनों कथन हमारे सही है, ठीक है। अगर यहीं पे अरुणाचल प्रदेश दिया होता तो भी किससे किससे, म्यांमार से और चाइना से और भूटान से जुड़ा हुआ, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखें, हमारा निम्न में से किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से नहीं मिलती? बांग्लादेश से अगर नहीं मिलती तो नहीं मिलती मणिपुर की सीमा, ठीक है, क्योंकि मणिपुर मिजोरम से ऊपर है। बांग्लादेश त्रिपुरा को तीन तरफ से घेरे है, ठीक है, त्रिपुरा को बांग्लादेश तीन तरफ से घेरे हुए है, ठीक है, और मिजोरम से भी ये सटा हुआ है, मेघालय से भी सटा हुआ है, लेकिन मणिपुर से नहीं सटा। मणिपुर से कौन सा देश सटा हुआ है? वो क्या नाम, म्यांमार, ठीक है, म्यांमार मणिपुर से सटा हुआ है। हम अगले प्रश्न पे चलते हैं, इसका सही उत्तर हमारा क्या हो जाएगा? मणिपुर, ठीक है। कि भारत के कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश पाकिस्तान से सीमा बनाते हैं, ठीक है। अब तक भारत से पाकिस्तान को सीमा बनाने वाले राज्य जो थे वो चार थे, लेकिन अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर को राज्य का दर्जा खत्म करके उसे केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया। एक हो गया हमारा जम्मू, दूसरा हो गया लद्दाख। तो अब कितने बचे? एक आपका हो गया गुजरात, दूसरा आजाद राजस्थान, फिर पंजाब, और उसके बाद दो केंद्र शासित जम्मू कश्मीर और लद्दाख, मतलब तीन राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश पाकिस्तान से अटैच होते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हम देखें, हमारा अगला प्रश्न, भारत तथा पाकिस्तान के बीच सीमा निर्धारित की गई है। भारत और पाकिस्तान के बीच जो सीमा है वो कौन सी है? वो हमारी कौन सी? रेड क्लिफ है, ठीक है। रेड क्लिफ जो है भारत और पाकिस्तान के बीच है। डूरंड रेखा भारत और अफगानिस्तान के बीच है। मैकमोहन भारत और चीन के बीच बीच है, ठीक है। यह हो गया। अगला प्रश्न हमारा है कि किसके द्वारा भारत श्रीलंका से अलग होता है? भारत श्रीलंका से अलग होता है पाक जलडमरू मध्य के द्वारा, ठीक है। भारत जो श्रीलंका से अलग होता है वो अलग होता है पाक जलडमरू मध्य के द्वारा। कच्छ की खाड़ी गुजरात में एकदम ऊपर की साइड, जैसे मान लेते गुजरात का अगर नक्शा बनाए हम तो हम देखेंगे कि कुछ ऐसे ऐसे यहाँ जो खाड़ी है ये हमारी कच्छ की खाड़ी है, ठीक है। और यहाँ जो हमारी खाड़ी है ये खंभात की खाड़ी है, ठीक है। ऊपर जो है वो का है, नीचे जो है वो क्या है, खा है। कच्छ की खाड़ी, खंभात की खाड़ी। भारत और श्रीलंका अलग होते हैं पाक जल डमरू मध्य के द्वारा, ठीक है, उसके लिए ये विकल्प है। और जो दस डिग्री चैनल है, दस डिग्री छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य स्थित, छोटा अंडमान और कार निकोबार के मध्य स्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि किस प्रदेश की सीमाएं तीन देशों से क्रमशः नेपाल, भूटान और चीन से मिलती है, ठीक है। नेपाल, भूटान और चीन से, नेपाल, भूटान और चीन से मिलने वाली जो सीमा है हमारी सिक्किम की है, ठीक है। ये सिक्किम इसका सही उत्तर हो जाएगा, क्योंकि अगर सिक्किम का हम मैप देखें तो ऐसे आता है, फिर ऐसे, फिर ऐसे। इधर हमारा नेपाल है, ऊपर हमारा चाइना है, और इस साइड हमारा कौन सा है, भूटान है, ठीक है। और बाकी त्रिपुरा की बात करें तो तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। पश्चिम बंगाल की अगर हम बात करते हैं तो ये बांग्लादेश, नेपाल और भूटान इसके समीप, मतलब इससे सीमा बनाते हैं। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो भूटान, चाइना और म्यांमार इस तीन देश इससे सीमा बनाते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ आप ये सब भी याद रखें, ये आपकी परीक्षा में बहुत मदद करेगा, ठीक है। सिक्किम क्या है, नेपाल, भूटान और चाइना से सीमा बनाता है। पश्चिम बंगाल भू जो होता है नेपाल, भूटान और बांग्लादेश से सीमा बनाता है। त्रिपुरा खुद ही तीन तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। अरुणाचल प्रदेश चाइना, म्यांमार और भूटान से सीमा साझा करता है, ठीक है। हमारा अगला प्रश्न है कि भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे कहते हैं, उसका नाम है गोंडवाना लैंड, ठीक है। ये इस, इसी का भाग था। आर्यावर्त तो भारत का ही एक दूसरा नाम है, ठीक है। अगले प्रश्न पे पढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, यदि हिमालय पर्वत श्रेणी ना, यहाँ ना नहीं होती, ठीक है, एक ना गलत लिखा गया है, ये यहाँ नहीं होना चाहिए था, नहीं होती तो भारत पर सर्वाधिक संभावित भौगोलिक प्रभाव क्या होता, मतलब तो भारत पर कौन सा भौगोलिक प्रभाव होता? तो देश के अधिकांश भाग में साइबेरिया से आने वाले शीतलहरों का अनुभव होता है, ये बात बिल्कुल सही है। यदि हिमालय पर्वत ना होता तो साइबेरिया से जो ठंडी हवाएं आती है वो भारत से गुजरती और यहाँ पे मौसम बहुत ज़्यादा ठंडा होता, ठीक है, ये सही है। सिंधु गंगा मैदान इतनी विस्तृत जलोढ़ मृदा से वंचित होता, ये बात भी बिल्कुल सही है, क्योंकि यदि हिमालय पर्वत ना होता तो उससे नदियाँ ना निकलती, या नदियाँ ना निकलती तो जड़ो जलोढ़ मृदा आती कहाँ से, तो ये भी बात सही है कि यदि हिमालय ना होता तो ये इसका भी अभाव होता। मानसून का प्रतिरूप वर्तमान प्रतिरूप से भिन्न होता, ये भी बिल्कुल सही है, क्योंकि जो बंगाल की खाड़ी से होते हुआ मानसून आता है भारत में, उत्तर भारत में, वो हिमालय पर्वत की जो शिवालिक पहाड़ियाँ इनसे टकराता है और टकरा के क्या करता है, उत्तर भारत में बारिश करता है। तो अगर ये होता ही ना तो जो इस समय मानसून आता है उससे विपरीत मानसून आता है। तो सही सभी के सभी विकल्प यहाँ क्या है, सही है, ठीक है, सभी विकल्प क्या है, सही है। अगला प्रश्न हम देखें, भारत में भू आकारों की रचना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर मनन कीजिए और बताइए कि कौन सा कथन सही है। तो इसमें पहले दिया संरचनात्मक दृष्टि मेघालय पठार दक्कन पठार का ही विस्तृत भाग है। मतलब ये कहने का मतलब है कि जो मेघालय का जो पठार है, मेघालय का जो पठार है या जो हमारा दक्कन का पठार, मतलब जो प्रायद्वीपीय पठार है उसी का हिस्सा है, तो बात सही है, क्योंकि बीच में मालदा गैप पड़ जाता है, उसके बाद मेघालय का पठार दिखाई पड़ता है जो कि दक्कन पठार का ही भाग है। कश्मीर घाटी की रचना समभिनित में हुई है, ये भी सही है। गंगा मैदान की रचना अग्रगर्त हुई में हुई है, ये भी सही है। तो यहाँ पे सभी के सभी विकल्प आपके सही हो जाते हैं। सभी विकल्प क्या है आपके सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? भौमिकीय दृष्टि से प्रायद्वीपीय क्षेत्र भारत का सबसे प्राचीन भाग है। मतलब प्रायद्वीपीय, ये कह रहा है कि भौमिकीय दृष्टि से देखिए तो प्रायद्वीपीय क्षेत्र भारत का सबसे प्राचीन भाग है, तो ये बात सही है, यही सबसे प्राचीन भाग है, ठीक है, ये ऑप्शन हमारा सही है। हिमालय विश्व में सबसे नवीन वलित पर्वतों को प्रदर्शित करता है, ये भी बात सही है, ये सबसे नवीन पर्वतों को प्रदर्शित करता है, ठीक है, वलित पर्वतों में। भारत के पश्चिमी समुद्र तट का निर्माण नदियों के जमाव क्रिया द्वारा हुआ नहीं, जो पश्चिमी समुद्र तट है उनका जमाव क्रिया द्वारा नहीं हुआ, ये तो कगार था, ठीक है, वहाँ से नदियाँ कुछ निकली, जमाव कहाँ करती हैं, ठीक है, ये डेल्टा थोड़े बनाती हैं, ये तो एस्चुरी बनाती हैं, तो ये बात गलत है, ठीक है। भारत में गोंडवाना शिलाओं में कोयले का बृहत्तम भंडार है, ठीक है, ये बात सही, गोंडवाना शिलाओं में क्या है, कोयला पाया जाता है, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो गया तीसरा, बाकी सबके सब सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा विकल्प सही सम्मिलित नहीं है? दक्कन ट्रैप क्रिटेशियस काल का के अंतिम चरण में बना, ये बात सही है, ठीक है। दक्कन ट्रैप क्या है, क्रेटेशियस काल के अंतिम चरण में बना। पश्चिमी घाट सिनोजोइक काल में बना, ये भी सही है। अरावली प्री कैम्ब्रियन युग में बना, ठीक, ये भी सही है। अरावली सबसे पुराना वलित पर्वत है। नर्मदा ताप्ती जलोढ़ निक्षेप जो है अत्यंत उन्नत बहुत जल्दी अभी बने हैं, ये भी आपका सही है। कहने का मतलब है कि आपके इसमें सभी के सभी विकल्प सही हैं, ठीक है, इन सबको आप याद रखिएगा, परीक्षा में बहुत काम आएंगे। अगला प्रश्न हम देखते हैं कि केरल का कुट्टानाड या कुट्टानाडु प्रसिद्ध है, ठीक है, ये भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है, ठीक है, ये भारत के न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है, इसलिए प्रसिद्ध है। और बाकी ऑप्शन को देखिए, मीठे पानी की झील के लिए नहीं, मीठे पानी की झील जो है भारत की सबसे बड़ी जो मीठे पानी की झील है वो आपकी बूलर है, ठीक है, बूलर को चाहे गुलर को, गुलर भी मीठा होता है, तो बुलर झील जो है वो सबसे मीठी झील है, ठीक है, मीठे पानी की भारत की।
एक प्रवाल द्वीप, प्रवाल द्वीप के बारे में अगर बात करें तो जो हमारा लक्षद्वीप है यह एक प्रकार का प्रवाल द्वीप है। भारत के सबसे पश्चिमी बिंदु, सबसे पश्चिमी बिंदु हमारा कौन सा है? और Gaur mota, गुहार मोता कहा जाता है, ये गुजरात में स्थित है, ठीक है। तो बाकी ऑप्शन का डिस्क्रिप्शन ये हुआ। बाकी जो कुट्टानाड या कट्टा कुट्टानाडु है वो भारत के न्यूनतम न्यूनतम ऊंचाई वाले क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है, उत्तराखंड में के किस भाग में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं? तो पाताल तोड़ कुएं उत्तराखंड के तराई क्षेत्रों में पाए जाते हैं, ठीक है, तराई क्षेत्र में पाए जाते हैं। भावर क्षेत्र क्या है? जैसे मान लो आपका घर है, ठीक है, ये आपका, ये मान लेते हैं ये आपका घर है, ठीक है, घर के आगे आपकी नाली गई है, यहाँ क्या ईंटें पत्थर मतलब गिरे पड़े हैं इधर, तो नाली का पानी बाहर निकलेगा तो क्या इसमें समा जाएगा? तो जहाँ पे ये नाली का पानी समा जाएगा, जहाँ दिखाई नहीं पड़ेगा ईंटे ईंटें पत्थर के नीचे, तो ये क्षेत्र क्या हो जाएगा, आपके द्वार पे ये क्षेत्र हो जाएगा भावर। और जहाँ से निकलेगा, ठीक है, ये हो जाएगा तराई, ठीक है, जहाँ से निकलेगा हो जाएगा तराई। तो जहाँ से निकलता है तो ऐसा लगता नहीं कि नीचे से ज़मीन फाड़ के पानी निकल रहा है। अगर ज़्यादा तेज़ बारिश हो रही है तो आप अपने देखे होंगे ऐसा लगता है ज़मीन फाड़ के पानी निकल रहा है। और यहाँ पे जो ज़मीन होती है पतली महीन मिट्टियों की वजह से बहुत ज़्यादा दलदली हो जाती है, ठीक है, यहाँ पे दलदली मिट्टी पाई जाती है। तो ठीक वही काम होता है जब शिवालिक से नदियाँ निकलती हैं, जब शिवालिक पहाड़ी से नदियाँ निकलती हैं तो क्या करती हैं, वो भावर क्षेत्र में आके विलुप्त हो जाती है। भावर क्षेत्र बड़े बड़े चट्टानों का क्षेत्र है, यहाँ पे नदियाँ विलुप्त हो जाती है। तराई क्षेत्र में क्या करती हैं, वो बहुत तेज़ी से निकलती हैं, ठीक है, और यहाँ का जो क्षेत्र होता है पूरा पूरा कैसा दलदली हो जाता है। तो पाताल तोड़ कुएं, जैसा लगता है कि ये पाताल से कुएं निकल रहे हैं, तो पाताल तोड़ कुएं कहाँ पाए जाते हैं, तो तराई क्षेत्र में पाए जाते हैं, ठीक है। शिवालिक पढ़ाई, शिवालिक जो पहाड़ियाँ हैं उससे सटा हमारा भावर होता है, भावर के बाद तराई क्षेत्र होता है, ठीक है, वहीं पे पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं। अगला प्रश्न हम देखते हैं, कुल्लू घाटी यहाँ दिन नहीं किन पर्वत श्रेणियों के बीच अवस्थित होता है, यहाँ पे आपको किन कर लेना चाहिए, ठीक है। यह जो स्थित है यह धौलाधार तथा पीर पंजाल पहाड़ियों के बीच में स्थित है। कुल्लू घाटी कहाँ, धौलाधार और पीर पंजाल पहाड़ी के बीच में। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही सुमिलित नहीं है? पहला नीलांग घाटी, ये उत्तराखंड में है, ये बात आपकी सही है, ठीक है। नेलांग घाटी कहाँ है? उत्तराखंड में। मूर्खा घाटी कहाँ है? लद्दाख में, ठीक है। जुकू घाटी कहाँ है? नागालैंड में। कहने का मतलब ये है कि आपके सभी विकल्प सुमेलित, ठीक है, कोई विकल्प गलत नहीं है, आप इसको याद कर लीजिएगा। इसको मैंने एक साथ इसलिए रख दिया क्योंकि यदि आप रिवीजन करें एग्जाम के टाइम, आप ये वीडियो देख के रिवीजन करना चाहें तो आपके सभी प्रश्न, लगभग सभी प्रश्नों का रिवीजन हो जाए, ठीक है। अगला प्रश्न यह है कि निम्न में से कौन सा विकल्प सही सम्मिलित नहीं है, यहाँ भी पूछा गया है। सांगला घाटी हिमाचल प्रदेश, ये सही है। यूथांग घाटी सिक्किम, ये भी सही है। और मौन घाटी केरल, ये भी सही है। मौन घाटी मतलब साइलेंट शांत घाटी या साइलेंट वैली जो कहा जाता है वो केरल में है, ये भी आपका सही है। कहने का मतलब यहाँ भी आपके सभी विकल्प सही हैं। तो आप इनको भी याद कर लीजिए, ये सब प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है, ये सब प्रश्न पूछे गए हैं तो आप इन सबको याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि अरावली एवं विंध्य श्रृंखलाओं के मध्य कौन सा पठार है? अरावली और विंध्य के बीच जो है हमारा मालवा का पठार है, ठीक है। छोटा नागपुर का पठार तो उधर झारखंड साइड में, दक्कन का पठार महाराष्ट्र के साइड में है, और दंडकारण्य का पठार आप देखेंगे छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश के बीच के एरिया में कहाँ दंडकारण्य का पठार है। तो जो मालवा का पठार है वो अरावली और विंध्य के बीच में फैला हुआ, ठीक है, ये मध्य प्रदेश के आसपास के एरिया में, ठीक है। दंडकारण्य क्षेत्र कहाँ है? दंडकारण्य क्षेत्र जो छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के बीच में, ठीक है, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के बीच में हमारा कौन सा है? दंडकारण्य का पठार, ठीक। अगला प्रश्न देखें कि चौराबाड़ी ग्लेशियर स्थित है। चौराबाड़ी ग्लेशियर जो है वो केदारनाथ केदारनाथ के मंदिर के उत्तर में, ठीक है। चौराबाड़ी ग्लेशियर जो है केदारनाथ मंदिर के उत्तर में। देखो केदारनाथ मंदिर वैसे उत्तर में है, अगर उसके अगर कोई ग्लेशियर होगा तो उसके उत्तर में होगा, ठीक है, क्योंकि उत्तर में जितने जाएंगे वहाँ पे पर्वत पहाड़ है। तो केदारनाथ मंदिर के उत्तर में क्या है? चौराबाड़ी ग्लेशियर है, ठीक है। इस प्रकार अगला प्रश्न देखें तो हमारे प्रश्न सब सही मतलब खत्म हो गए। तो दंडकारण्य पठार के बारे में हमने देख लिया, छत्तीसगढ़ उड़ीसा क्षेत्र में फैला है। पठार के बारे में अभी एक वीडियो अलग से बनाएंगे जिसमें आपके सभी पठार कवर हो जाएंगे, आप वहां से आप इसे डिटेल से पढ़ सकते हैं। इस प्रश्न मैंने हिमालय पर्वत के प्रश्नों को नहीं पूछा जो आपका टेस्ट हुआ, क्योंकि हिमालय पर्वत से रिलेटेड जितने प्रश्न थे उनके बारे में पहले से एक टेस्ट हो चुका है, उसका डिस्क्रिप्शन भी हमने दे दिया है। अगर जिन्होंने नहीं देखा है तो वो हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हैं। और इसी के साथ ये जो डिस्क्रिप्शन ख़त्म होता है, अगला जो टेस्ट आपका होगा उसका डिस्क्रिप्शन लेके हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।